हेलो नमस्कार कैसे हैं आप सभी बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज हम एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक पर डिस्केशन करने वाले हैं जो कि है आटोमेशन आटोमेशन को समझते हैं पहले क्या होता है देखिए यह जो प्रकृति है जैसे इंसान को ऐसा लगता ह कि मैं इंसान हूँ, बाकी चीजों की कोई वेल्यू नहीं है, है ना, इस संसार में हर एक चीज का अपना-पना योगदान होता है, जैसे आप यह देखिए प्रकृती से थोड़ा सा प्रकृती की तरफ देखते हैं, प्रकृती में जो पेड़ पोदे हैं, यह पेड़ पोदे फल देते हैं, लेकिन यह खुद फल निखाते हैं, दूसरों के लिए, सूरच, रोज, सुबे, भगवान, सूर्य देवता हमको दर्शन देते हैं, लेकिन हमारे लिए, उनकी धूपका हम यूज करते हैं, हमारे लिए हैं, रात को चंदा मामा आ जाते हैं, हमारे लिए, किसी दूसरे के लिए काम कर रही है तो वैसे भी जो इनसान होता है वो बना इसलिए है कि वो दूसरे की मदद करें दूसरे के कामा आए और जैसे ही कोई भी इंसान आपने दिखाव का जाते लोग ऐसे होते हैं बस खुद का देखते हैं मेरको क्या मिलेगा मुझे क्या मिलेगा है ना और बस भगवान मेरा सब बढ़िया कर दो बाकी कोई टेंचन नहीं है तो आप देखिए जहां जो विक्ति जैसे ही स्वा कि आए में चैनल वास्टाव माया तो उसके बाद में उसकर जो जो मिलना था वास्था ओम जो मिलना था वो उसे कभी नहीं मिल पाता है एक आम का जो पीज होता है आम आम यह हम resonates है तो दो खंग होंग कर दोशन हो कि दो असमें बनेगा या तो आम का पीड़ बनेगा यह प आम बनोगे बनना है बोले मेरे को नहीं बनना मेरे को अम्रुद बनना है यहीं खतम हो जाओगे वैसा ही इंसान के साथ होता है इंसान जो बनने के लिए आया है या तो वो बन जाएगा या फिर वो खतम हो जाएगा तो इसलिए हमको पहले यह समझना पड़ेगा कि यह प्रक उसको मैं कहता हूं जीवन में मेहनत करनी की जरूतनी पड़ेगी जैसे लोग कहते हैं मेहनत करने से मिलता है मेहनत तो करनी नहीं पड़ती है क्या करना पड़ता है मैं आपको बता दूँ कि जो राजा भरत भगवान राम के छोटे भाई भरत तो जब माता केकई ने सब लुए यह ऐसे हुआ म ли उनले ये मैंने तेरे लिए किया तो वहीं से भरत ने क्या किया उनके खड़ाउ लिए मझालत वहां से पहले उख हो गए रामभ्हीया के पास वहां से उनके कहा कि नहीं मैं प्रकृति के ऑपोजिट नहीं जाओंगा है ना जब तक भगवान मतलब बड़े भाईया हैं तो बड़े भाईया ही राजपाट समा लेंगे मैं बिल्कुल कुछ नहीं करूँगा उनके भाई लक्षमन थे जब वन में जाने को हुए बुले मैं आपका चोटा भाईय हूँ मैं आपके साथ चलूँगा है ना हनुमान जी थे बुले भगवान मैं आपकी सेवा के लिए हूँ मैं आपकी सेवा करूँगा मातासीता थी ससूर्जी की बात मानी और इधर पती में वनवास को जाऊंगे आपको वनवास हुआ आप जाओ मैं क्यों चलूं और जिसने और को ब्रेक किया जैसे अभी कह समय में क्या हो रहा है अभी के समय में ऐसा हो रहा है कि जैसे कोई व्यक्ति आपकी जीवन में आ गया जैसे एक चोटा सा एक्जामपल लेते हैं कि आपकी किसी से शादी हो गई है अब शादी हो गई मतलब कि वह आपका नसीब था ठीक है अब चूंकि आपने यह देखा कि यार यह मुझे पसंद है या कुछ भी इस प्रकार से मुझे पसंद नहीं है या इसके घर वालों ने कुछ नहीं दिया या किसी भी तरीके से आप उस व्यक्ति को पसंद नहीं कर रहे हैं या फिर वो लड़की बोल रही है कि यह लड़का मेरे लायक नहीं है वो उस automation को तोड़के बोले कि मैं कि किसी और से बात करूंगी वो मेरे लायक है तो यहां पर जैसे ही व्यक्ति ओटोमेशन को ब्रेक करेगा सुखी रहने के लिए तो वो खुद देखेगा कि कहीं ने कहीं मैं दुखी होता जा रहा हूं मान लीजिए कि आप किसी ऐसे लड़के से प्यार करते हैं जिसका ओल्र आएगी बिल्कुल एक धम बाल लहराती लहराती और उसका मन उधर लग जाएगा और फिर आपका भी तुड़वा के चली जाएगी क्योंकि ओटोमेशन है जो आप देंगे वह आपके पास लोटके आएगा तो इस दुनिया में बहुत सोच समझ के कदम रखना पड़ता है जब आप ओटोमेशन को ब्रेक करते हैं सुखी रहने के लिए तो आप देखते हैं कि आप दुखी हो रहे हैं क्योंकि आपने इतना तो हैसास कर लिया होगा कि लाइफ में ब्लॉकेज कहीं से भी आ जाते हैं कुछ भी ब्लॉकेज आ जाएगा अच्छा खासा काम चलता चल बंद जाता है कि हम करना चाहगें समझने नहीं रहा है काम चलने क्यों नहीं रहा यह सब चीजे क्यों होती है यह सब चीज Rhonda भोती है जब हम हम ओटोमेशन को फोलो नहीं करते हैं है ना अब यह बात बहुत सारे लोगों पता ही नहीं अभी automation का मतलब आपका जो धर्म है उसका पालन आपको करना ही है आपका अपने माता-पिता के प्रती क्या करतव यह बनता है वह आपको करना पड़ेगा आप अगर सोच दो कि उनको व्रद्धाश्रम में छोड़के मैं स आप उसक्षें से नहीं रह पाएंगे कुछ ने कुछ ऐसे योग बनेंगे आपके बच्चे आपके हाथ से फिसल जाएंगे बच्चे कुछ ऐसा काम करेंगे आप चाहा के भी उनको उन चीजों से दूर नहीं कर पाओगी बस आपको परेशान होना पड़ेगा क्योंकि अबरजस्ती परेशान है और आप बस अपने अहम में हैं कि मैं में हूं तो आप चूंकि थोड़े दिन आप हो सकता उसको परेशान करके खुश रह लेंगे फिर आगे कुछ ने कुछ ऐसे सिचुएशन बनेगी कोई व्यक्ति आपके लिए तैयार हो जाएगा वह आपको परेशान यह मतलब सत्य बात बता रहा हूं जो है वो और यह मैं डरानी रहा हूं मतलब मैं तो बता रहा हूं जो फिर आप जैसे कई बार मेरे पास ऐसे कॉमेंट्स आते हैं सर यह बात हमको काश 10 साल पहले पता चल गई होती है क्योंकि देखो गलतियां अंजाने में हो ज पर स्वार्थ के चक्कर में वो किसी दूसरे का नुक्सान कर देता है तो हमारा जो जन्म हुआ है वो अपने लिए तो हुआ ही नहीं है दूसरे के लिए हुआ है यह सत्य बात है और जब आप दूसरे के लिए कुछ करना शुरू कर देता आपके लिए तो सब कुछ हो जात तो पहले में उनको यहां लेकर आया गाहों से, मैंने का नहीं, हम लोग यहीं रहेंगे, हम साथ में आ रहेंगे, तो उनके लिए मेरे मन में आया, तो मैं तो अपने आप रहे रहा हूं, मैंने सोचा है कि यार, पिता जी को गाड़ी में घुमाएंगे, है न, तो उनको बिठ कि वह उर्मिला मा तोड कर क्या नाम है तो वह देखती है वाव कितना स्मार्ट बन दा है बस मुझे यह चाहिए अब उसके लिए वह कुछ भी करने को तैयार है मतलब प्रकृति के ओटमेशन को तोड़ने के लिए तैयार है कि जब उसकी शादी हो चुकी है बसा-बसाया घर रहे तो मैं क्यों यह इसको परिशान करूं मुझे तो दूसरा मिल जाएगा लेकिन नहीं है लो वही चाहिए अब वही चाहिए तो उसने उसके लिए सब व्यस्ता कर ली उसने देख लिया कि यह इसकी उसकी वाइफ से बात कर ली बोले मैं तुमको दो करोड रूपे दू लेगी जो धर्म है उसका पालन करना पड़ेगा जिसके भी प्रती है ना पती के प्रती जो धर्म है आपको उसका पालन करना पड़ेगा पत्नी के प्रती धर्म है पालन करना पड़ेगा बच्चों के प्रती आप किसी भी चीज से मुझ नहीं मोड़ सकते मोड़ने के हो आप अगर किसी को धोका देने के चक्कर में हैं तो कोई आपके लिए तयार हो रहा है आप अगर किसी को हैपी करने के चक्कर में है कि आज मैं इस आज इसका बड़े है और आज मैं ऐसा इसको कुछ दे दूं कि यह खुश हो जाए है आज मैं इसको खुश कर दूं आपने कुछ भी जाके उसको छोटा सा एक गिफ्ट पेक करके दे दिया बजार से 20 रुपय का पहन लाके और उसका मन खुश हो हो तो आपके लिए 200 रुपय का कहीं से गिफ्ट तयार हो रहा है समझते किसी का बड़े मनना था कई घरों में ऐसा होता है कि आज इसका बड़े मनने और शादी में ऐसा कुछ न कुछ कोई व्यक्ति आएगा वो कलेस करके चला जाएगा फिर हम कहेंगे लोग केसे हैं दुनिया केसी है बात कर्मों की है अगर आप कल यूग में भी है आज कल यूग में है आप इससे बढ़िया तो कोई यूग भी नहीं है सब बढ़िया कोई दिक्कत नी है आप अगर अच्छे कर्म कर रहे हैं तो आपके लिए यह सत्यूग है ऐसा होता ना घर में कई बार आपने देखा होगा कि जैसे कहीं किसी का कुछ अच्छा हो रहा है ना घर में ही किसी विक्ति की कहीं से सगाई की बात आ दी है ऐसा होता है अपने भी तो आगे बच्चे आ रहे हैं चीजे अपने आ रही है फिर उस समय वो बात याद नहीं आती किसी को बोले हमने तो किसी का कुछ नहीं भी गाड़ा कभी तो इसलिए आप देखिए प्रकृति के हिसाब से आपको चलना पड़ेगा सबसे पहले आपको समझना है तब जाके मेरा उध्दार होगा और अगर मैं मेरा सोचूगा तो कभी नहीं होगा ये बाट है समझ में आ गई हो तो बहुत अच्छी बात है नहीं समझ में आई हो तो समय आने पे समझ में आएगी ठीक है चलो तो thank you everyone thank you so much video कैसा लगा comment करे करिये अ है ना मैंने सोच आप उसे जोईन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, वाट्सप कर सकते हैं, और लिंक भी दी है, डारेक्ट आप जोईन भी कर सकते हैं, ठीक है, So, Thank You Everyone, Thank You So Much, मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लागा, Thank You